सो गाइस हमने यहाँ तक समझ लिया कि कैसे हम Inheritance कर सकते यूज़ कर सकते हैं, कैसे हम पॉलीमॉर्फिज्म और जो हमारी जो अलग अलग टर्म्स हैं गाइस, कैसे हमारी जो java की कोर java में ऊप्स में जो मेन क्या होती हैं ब्रांचेस होती हैं गाइस, उन्हें कैसे यूज़ करते हैं। अब एक गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे लिए टॉपिक है, वो है guys multiple inheritance. And Java में एक यही प्रॉब्लम है गाइस मल्टीपल Inheritance की हमारे पास। गाइस मल्टीपल Inheritance बेसिकली अगर हम उसकी थोड़ी सी डॉक्यूमेंटेशन में समझाऊं आपको कि क्यों इंपॉर्टेंट है, extending the capability of a class without making any changes to it. Basically guys हम मल्टीपल Inheritance में क्या बेनिफिट होता है, एक तो हम मल्टीपल क्लासेस इनहेरिट कर सकते हैं और बिना उसकी क्लास की क्या प्रॉपर्टीज चेंज करें गाइस हम क्या इनहेरिट कर सकते हैं अलग अलग चीज़ें। Sharing some common code between variation of that class, मतलब गाइस हम मल्टीपल Inheritance के थ्रू क्या कर सकते हैं, Inheritance या तो चाहे नॉर्मल Inheritance हो या मल्टीपल Inheritance हो, हम जो कॉमन कोड होता है गाइस जो क्लासेस के बीच में होता है वो शेयर कर सकते हैं। उससे हमें बेनिफिट क्या होगा, एक तो हमें उसे बार बार लिखना नहीं पड़ेगा एक ही फंक्शनैलिटी को, और अगर अभी चेंज भी करना है तो हम उसे मॉडिफाई कर सकते हैं ओवरलोड करके, राइट। फिर leveraging polymorphism to treat different classes as if they are same. तो गाइज हम यहाँ पे पॉलीमॉर्फिज्म का भी यूज़ कर सकते हैं अगर हमें डिफरेंट चेंजेस करने हैं, मतलब सेम ही जो मैंने अभी आपको बताया जो सेम मेथड है गाइज, हमने इनहेरिट करा एक क्लास से, राइट, अब हमें उसमें चेंजेस भी करना है तो हम सेम मेथड को इनहेरिट करके उसकी प्रॉपर्टीज यूज़ भी कर सकते हैं और उसे उस क्लास में जिसमें यूज़ कर रहे हैं उसमें पॉलीमॉर्फिज्म का यूज़ करके गाइस उसे चेंज भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली, बिना उसे खुद बनाए हुए किसी और क्लास से लेके, राइट। तो हमें क्या बेनिफिट हुआ। लेकिन इसमें हमारे पास मेन जो डिसएडवांटेज है वो गाइस क्या है कि जो हमारी java होती है उसमें एक चीज़ अलाउड नहीं होती है। इसमें गाइस क्या होता है कि जो हमारी एक क्लास होती है वो एक ही दूसरी क्लास को इनहेरिट कर सकती है। हमारे इसमें java में क्या अलाउड नहीं है, मल्टीपल Inheritance अलाउड नहीं है गाइस। और मल्टीपल Inheritance से हमें क्या नुकसान है गाइस, अब एक क्लास सिर्फ एक ही क्लास के जो मेथड है या फिर फील्ड्स हैं वो एक्सेस कर सकते हैं। अब हमें चाहिए कि मल्टीपल काम चाहिए तो वो नहीं कर सकते। तो उसका सॉल्यूशन हमें java मल्टीपल Inheritance का किस तरीके से देती है गाइस, इंटरफेसेस के थ्रू, कि हमारी जो फंक्शनैलिटी मल्टीपल Inheritance से मिस हो रही है तो उसका सॉल्यूशन गाइस हमारे पास है इंटरफेसेस। अब इंटरफेसेस गाइस अगर हमें समझना है कि इंटरफेस क्या होता है और कैसे वर्क करता है तो आप ये सोच लो एक जैसे बिल्डिंग है, राइट, हमारे पास बिल्डिंग है, ठीक है, बनी हुई है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि उसमें क्या है, क्या उसका हमें गाइस उसके कोई आ, कोई ब्लूप्रिंट नहीं है, बस बना हुआ है और उसका सिर्फ हम यूज करेंगे। ऐसी गाइस क्या होता है, इंटरफेस एक क्लास होती है जो बेसिकली एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास होती है जो बनी हुई होती है, लेकिन उसके मेथड बने हुए होंगे लेकिन वो इंप्लीमेंट नहीं हुए हुए होंगे, मतलब वो डिफाइंड नहीं होंगे, हमें उसे अपने मर्जी से क्या करना पड़ेगा, डिफाइन करना पड़ेगा। तो ऐसे ही हमारे क्या होता है, इंटरफेस होता है और इंटरफेस को क्या करते हैं गाइस, इंप्लीमेंट करते हैं। जैसे हम जो दूसरी क्लासेस होती हैं जब उन्हें इनहेरिट करते हैं तो गाइस क्या यूज करते हैं हम, एक्सटेंड यूज करते हैं। जबकि इंटरफेस में जब हम किसी और इंटरफेस को इनहेरिट करेंगे तो क्या यूज करते हैं गाइस, इंप्लीमेंट यूज करते हैं। तो गाइस जो हमारा इंप्लीमेंट होता है, अगर इस एग्जांपल से देखें तो हमारे क्या है, इंप्लीमेंट किसमें करेंगे, एक क्लास में करेंगे और उसका इंस्टेंट क्रिएट करके ऑब्जेक्ट से यूज कर लेंगे। तो इससे हमें बेनिफिट क्या हुआ गाइस, क्योंकि यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया जो हमारे इंटरफेस होता है गाइस, इंटरफेस क्लास जो होती है वो बेसिकली एक एम्प्टी क्लास होती है, जिसमें जो जैसे हमारे मेथड्स होते हैं गाइस वो क्या होते हैं, प्री डिफाइंड होते हैं, बट सॉरी प्री डिफाइंड नहीं होते गाइस, बने हुए होते हैं बट वो प्री डिफाइंड नहीं होते, मतलब उसे हमें एक क्लास के थ्रू ऑब्जेक्ट बना के उसे क्या करना होता है, यूज करना होता है, मतलब अपनी हिसाब से गाइज उसे चेंज कर सकते हैं हम और उसे यूज कर सकते हैं। ये क्या हो गया, इंटरफेस हो गया गाइज। थोड़ा और डिटेल में जाते हैं इसमें। तो गाइज इंटरफेस बेसिकली क्या है, एक क्लास होती है हमारी। अब हमारा मेन इशू इंटरफेस यूज करने का है क्या गाइस, हमारा क्या है, एक क्लास जो हमारी क्या है, एक पेरेंट क्लास है, तो चाइल्ड क्लास एक पेरेंट क्लास को एक्सेस कर सकती है, एक दूसरी चाइल्ड क्लास उस पेरेंट को एक्सेस कर सकती है। मतलब एक क्लास जो पेरेंट है वो मल्टीपल जो चाइल्ड है उसके मल्टीपल चाइल्ड क्लास हो सकते हैं, लेकिन चाइल्ड क्लास के गाइस जो हमारी कौन सी होती है, चाइल्ड क्लास है, इसके मल्टीपल पेरेंट्स नहीं हो सकते। ये थोड़ा अगर आपको लॉजिक समझ में आएगा गाइस, जो हमारी क्लास होती है, जो पेरेंट क्लास है उसके मल्टीपल चाइल्ड क्लास हो सकते हैं, लेकिन जो हमारी चाइल्ड क्लास होती है उसके मल्टीपल पेरेंट नहीं हो सकते, वो एक ही इनहेरिट कर सकता है, राइट। लेकिन इंटरफेस हमारी इस चीज को क्या कर देता है, नल एंड वॉइड कर देता है। इंटरफेस क्या कहता है, ओके नहीं हो रहा इनहेरिट, कोई इशू नहीं है, हम कर देते हैं। तो हमारा जो चाइल्ड क्लास है गाइस, जहां वो सिर्फ एक ही क्लास को इनहेरिट कर पा रही थी, इंटरफेस को वो मल्टीपल इंटरफेस इनहेरिट कर सकती है। तो हमें ये क्या फंक्शनैलिटी दे रहा है, मल्टीपल Inheritance की गाइस, किसके थ्रू, इंटरफेस के थ्रू। अब जैसे इसका एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे गाइस कैरावान होती है, राइट। कैरावान बेसिकली क्या होती है, एक बस भी होती है, उसके अंदर क्या होता है, घर भी बना हुआ होता है, राइट। तो एक तरीके से दो फंक्शनैलिटी हमारे पास प्रोवाइड कर रही है, घर की भी और एक व्हीकल की भी, राइट। तो गाइस अगर मैं इसे देखूं तो एक क्या आ गई हमारे पास, दो फंक्शनैलिटी आ गई, एक व्हीकल की और एक हाउस की। अब इसको हम थोड़ा सा इंटरफेस के उसमें और क्लास के उसमें डिफ्रेंशिएट करके देखें कि कैसे ये उससे कनेक्ट करेगा। तो एक एग्जांपल देख लेते हैं गाइस, क्योंकि जो व्हीकल है, अब जो हमारी कैरावान है, तो ये गाइस क्या है, एक फुल फ्लैश क्लास है, इसे समझ लो आप फुल फ्लैश क्लास है, ऑलरेडी फुल रिटर्न है। अब गाइस हमारी व्हीकल एक अलग चीज है, एक हाउस हमारी अलग चीज है, लेकिन दोनों की जो प्रॉपर्टीज है वो किसमें, कैरावान में है, राइट। एक हमने क्या बना लिया, इंटरफेस बना लिया, इंटरफेस क्या बना लिया, मूवेबल क्लास, मतलब व्हीकल।
क्योंकि व्हीकल क्या है, मूवेबल होता है, तो हमने एक इसकी प्रॉपर्टीज ले ली इंटरफेस में व्हीकल की, एक उसकी प्रॉपर्टीज ले ली गाइस हमने हाउस की जो क्या है हैबिटेबल है, राइट। तो ये क्या, ये भी क्या है एक इंटरफेस गाइस। तो इंटरफेस क्यों है, क्योंकि हमने इसकी एक प्रॉपर्टी ली है, पूरा वेल डिफाइंड नहीं है। अगर वेल डिफाइंड होता था तो क्या हो जाता, व्हीकल हो जाता गाइस। ऐसे ही हैबिटेबल जो है, ये हमारा हाउस जो है, ये भी इंटरफेस क्यों है, क्योंकि हमने प्रॉपर्टीज इनहेरिट करी है, मतलब पूरा का पूरा डिफाइन नहीं करा, इसलिए क्या है इंटरफेस। अब गाइस ये जो हमारे दोनों इंटरफेस हैं, अगर मैं किसमें इनहेरिट कर लूँ, इसे कैरावान में इनहेरिट कर लूँ, तो हमारे पास दोनों फीचर आ गए, किसके, मूवेबल भी है और हाउस भी है, राइट। तो ये क्या बन गया हमारा कैरावान। अब इसको एक कोडिंग में देख लेते हैं इंटरफेस। अगर हम कोडिंग के थ्रू देखें तो गाइस क्या होता है। अब गाइस यहाँ पे क्या है हमारा, एक हमने मूवेबल जो हमने इंटरफेस बनाया था, राइट, पब्लिक इंटरफेस मूवेबल, जो अभी हमने पीछे एग्जांपल देखा, उसको अगर हमने कोडिंग में लिखा तो कैसे लिखेंगे वो देख रहे हैं गाइस यहाँ पे। तो मैंने एक इंटरफेस बनाया मूवेबल, उसमें एक मेथड बनाया मूव के नाम से इंट डिस्टेंस, राइट, और एक दूसरा इसमें मेथड बनाया बूलियन कैन मूव। तो गाइस इसमें दो मेथड बना दिए। अब जब मैं आपसे कह रहा था गाइस जो इंटरफेस होते हैं वो एक क्लास बनी हुई होती है, उसमें मेथड्स होते हैं, लेकिन वो डिफाइंड नहीं होते। तो गाइज यहाँ पे उसी का एग्जांपल है। आप यहाँ पे देखो जो मेथड तो है हमारा, राइट, मेथड क्या है मूव, और उसमें क्या ले रहा है डिस्टेंस। जब वो मूव करेगा तो ऑब्वियसली कोई तो डिस्टेंस कैलकुलेट करेगा, लेकिन गाइज यहाँ पे इसकी कोई बॉडी नहीं है मेथड की, खाली क्या है सिर्फ हमें हमें हमारा खाली इसने क्या करे क्रिएट हुआ है मेथड, बट इसकी डेफिनेशन यहाँ पे नहीं है। ऐसी एक हमारा बूलियन टाइप का क्या है कैन मूव वाला मेथड। अब इसमें हो सकता है कोई पैरामीटर्स ले कि कोई ना कोई कंडीशन हो कि अगर डिस्टेंस कैलकुलेट क्या करे ट्रैवल करे तो वो कैन मूव कर सकता है। इसमें भी आप देख सकते हो गाइस इसकी कोई बॉडी नहीं है, मतलब ये भी क्या है एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड है। एब्स्ट्रैक्ट मेथड क्या होता है गाइस, जिनकी बॉडी नहीं होती है। तो ये बेसिकली क्या है, ये सारी चीजें मिलके क्या बनाती हैं, एक इंटरफेस बनाती है। तो ये क्या बनाते हैं गाइस, हमारे सारे मिलके एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड क्रिएट करते हैं, राइट। अब इसके बाद एक यहाँ पे एक हमने दूसरा इंटरफेस क्रिएट करा था, वो किसके लिए करा था गाइस, हैबिटेबल के लिए, जो क्या था हमारा हाउस था, राइट, जो हाउस वाली प्रॉपर्टीज थी उसके लिए। अब हमने यहाँ पे इस वाले इंटरफेस में जो क्या है पब्लिक टाइप का, उसमें एक मेथड क्रिएट करा गाइस इस वाले इंटरफेस में, जो क्या है बूलियन, राइट, बूलियन टाइप का मेथड है। तो इसमें क्या कर दिया हमने, can fit in inhabitants. Inhabitants मतलब जो ह्यूमंस हैं, मतलब क्या हम बहुत सारे लोग फिट कर सकते हैं इसके अंदर। इनहेबिटेंट्स मतलब क्या इसमें कोई रह सकता है, किसी भी हाउस में रहने वाले लोगों को कहते हैं गाइस इनहेबिटेंट्स कहते हैं। तो बेसिकली ये एक हमने मेथड क्रिएट कर दिया इसमें। अब इसमें भी आप देखो गाइस, इस वाले इंटरफेस में भी क्या नहीं है हमारी, इसकी कोई बॉडी नहीं है इस मेथड की। ये भी क्या है एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड है। क्यों? क्योंकि ये एक इंटरफेस है। तो गाइस हमेशा इस बात का ध्यान रखना आप, जो इंटरफेस होता है वो एक क्या, कौन सी क्लास होती है जिसके जो मेथड्स होते हैं वो हमेशा क्या होता है एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं, मतलब डिफाइंड नहीं होते हैं। और जो हमारा इंटरफेस होता है वो हमेशा क्या होता है इंप्लीमेंट होता है। इसे थोड़ा सा और डिटेल में देख लेते हैं। तो बेसिकली गाइस जो हमारी एक पब्लिक क्लास के बनाई थी हमने कैरावान के नाम से, तो वो क्या कर रही है, इंप्लीमेंट कर रही है कि इसको हैबिटेबल एंड मूवेबल को। अब गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे हमने क्या यूज करा है, इंप्लीमेंट्स, राइट, इंप्लीमेंट्स और इम्प्लीमेंट हमने यहाँ पे क्यों यूज़ करा, क्योंकि मैंने आपको बताया जो हमारा इंटरफेस होता है, जो इंटरफेस क्लासेस होती हैं गाइस हमारी, वो इनहेरिट नहीं होती हैं, इम्प्लीमेंट होती हैं, राइट। यहाँ पे एक्सटेंड की जगह अब हम क्या यूज़ कर रहे हैं, इम्प्लीमेंट्स यूज़ कर रहे हैं। और इससे हमें क्या बेनिफिट हुआ है, यहाँ पे गाइस हम पहले दो क्लासेस क्या नहीं कर सकते थे, इनहेरिट नहीं कर सकते थे, जबकि अब हमने इंटरफेस क्या कर लिए, दो इंटरफेस इनहेरिट कर लिए यहाँ पे, किसके थ्रू, इम्प्लीमेंट करके। तो यहाँ पे कैरावान में मैंने दो अलग क्लासेस जो क्या है इंटरफेसेस है गाइस, इंटरफेस क्लास है, उसको मैंने यहाँ पे इनहेरिट कर लिया है दो क्लासेस, ओके, किसके थ्रू, इम्प्लीमेंट्स के थ्रू। तो यहाँ पे बेसिकली जो कीवर्ड है इसका गाइस वो क्या होता है, इम्प्लीमेंट्स। अब गाइस हमारा जो मेन जो फायदा होता है किसी भी क्लास को इनहेरिट करने का क्या होता है कि हम उसके जो मेथड्स होते हैं वो क्या यूज कर सकते हैं अपने फ्री विल के हिसाब से, राइट। तो इम्प्लीमेंट में भी वही चीज होती है गाइस। अब बस हमारे इम्प्लीमेंट में बस ये था, जो इंटरफेस क्लास थी गाइस उसमें जो मेथड थे बने हुए तो हैं बट डिफाइंड नहीं है, तो हमें उसे यूज कर सकते हैं। तो मैं सिंपल क्या कर सकता हूँ, जो हैबिटेबल एंड मूवेबल, जो मूवेबल में हमारा क्या था, एक मूव नाम का क्या ऑलरेडी एक मेथड बना हुआ था, तो मैं सिंपल उसे यहाँ पे यूज कर सकता हूँ गाइस। और मैंने सिंपल इसमें क्या पास भी कर सकता हूँ, क्या पैरामीटर जो है इसकी जो डिस्टेंस है वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, जो आउटपुट जाएगा लोकेशन है, लोकेशन प्लस डिस्टेंस, वो किसमें सेव हो गई, डिस्टेंस में, तो उतना डिस्टेंस हमने क्या करा, कैलकुलेट किया होगा। और इनहेबिटेंट्स वाला जो मेथड था गाइस उसको भी हम बुलियन टाइप का जो था कि कितने इनहेबिटेंट्स हम फिट कर सकते हैं, कितने इनहेबिटेंट्स रह सकते हैं उसके अंदर, तो वो भी एक हमने क्या दे दी यहाँ पे, एक लिमिट दे दी और उसे यूज कर लिया। तो बेसिकली गाइस हमारा मेथड किस में रिटर्न था, हैबिटेबल में और मूवेबल, मूवेबल इंटरफेस में, राइट। जबकि हमने उसे यूज कहाँ करा, अपनी कैरावान वाली क्लास में। और इसकी जो डेफिनेशन है गाइस, डेफिनेशन हमने किस में दी है, कैरावान वाली क्लास में। मतलब जो इंटरफेस वाली क्लास थी गाइस हमने उसमें डेफिनेशन नहीं दी, डेफिनेशन वहां दी है जहां पे हमने इसे यूज करा है। थोड़ा सा ये डिफरेंस होता है गाइस किसी क्लास को इनहेरिट एंड इम्प्लीमेंट में। होपफुली गाइस आपको इसका डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि कौन सी एक इंटरफेस क्लास होती है और कौन सी एक नॉर्मल क्लास होती है। जो नॉर्मल क्लास होती है उसे इनहेरिट करते हैं, बट जब हमें मल्टीपल क्लासेस जरूरत होती है कि कोई मल्टीपल प्रॉपर्टीज होती हैं कि हमें ये चाहिए, तो हम उसे क्या करते हैं, इंटरफेस बनाते हैं और उसे इंप्लीमेंट करते हैं फिर। तो इसकी एक समरी एक बार पढ़ लेते हैं ताकि हमें और थोड़ा बेटर समझ में आए जो हमने इतना समझा है इसमें। Interfaces define what a class should do but not how to do it. Basically guys मैंने आपको क्या बताया, मेथड लिखे हुए हैं कि हमें क्या करना है, बट ये नहीं बताया कैसे, वो हमें खुद से डिफाइन करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि गाइस इंटरफेस हम यूज ही इसलिए कर रहे हैं ताकि हम मल्टीपल प्रॉपर्टीज कर सकें, इनहेरिट कर सकें और उसे अपने हिसाब से चेंज कर सकें। तो ये इसके लिए हमें परफेक्ट क्या देता है, एक फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करता है गाइस। उसके बाद दूसरा point, creating an interface is very similar to creating a class. Basically guys जो हमारी क्लास होती है बिल्कुल उसी की तरह है, जैसे एक क्लास होती है उसमें फील्ड्स होती हैं, मेथड्स होते हैं, ऐसी क्या है हमारा इंटरफेस है, इंटरफेस में भी वैसी है, बट गाइस इसमें क्या है, फील्ड नहीं होंगी हमारी और जो मेथड्स होंगे वो प्री डिफाइंड नहीं होंगे, बस और कोई इशू नहीं है। और जो क्लास होती है उसे क्या करते हैं, एक्सटेंड करते हैं, और जो इंटरफेस होता है गाइस, इंटरफेस वाली क्लास होती है हमारी, उसे क्या करते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं। तीसरा पॉइंट क्या है गाइस हमारा, an interface sole purpose is to be implemented by one or more classes. तो ये गाइस हम डिस्कस कर चुके हैं कि जो हमारा इंटरफेस का जो पर्पस है, हम लिख क्यों रहे हैं इंटरफेस, क्योंकि गाइस अगर आप वैसे देखो, अगर फंक्शनैलिटी के हिसाब से देखो तो हमारी क्लासेस सब चीजें करती हैं ऑलरेडी, तो हमें इंटरफेस की जरूरत ही क्यों पड़ रही है, क्योंकि हमें मेन पर्पस क्या है उसका कि ताकि जितने भी चाइल्ड क्लासेस होती हैं गाइस वो क्या है मल्टीपल Inheritance कर सकें। तो इंटरफेस का पर्पस ही क्या है कि एक से ज्यादा क्लासेस से वो क्या करें, Inheritance करें। You can not create an instance object from an interface. So basically guys ये क्या कह रहा है कि हम क्या जो इंटरफेस होता है उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं कर सकते। तो बेसिकली वो क्यों नहीं क्रिएट कर सकते गाइस, क्योंकि जब हम हमारी क्या एब्स्ट्रैक्ट क्लास है उसमें कोई डिफाइंड है ही नहीं, तो आप उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट कैसे करोगे, राइट, और उसकी यूजिबिलिटी कैसे लेके आओगे अपने उसमें। एंड हमारा लास्ट पॉइंट क्या है guys, it's not reducing code repetition, it's more about reinforcing a good design. तो बेसिकली गाइस हमारा इंटरफेस एक इसलिए नहीं होता कि ये बेसिकली कह रहे हैं इसलिए नहीं होता कि रिपीटिशन कोड का, इसलिए होता है कि अच्छा डिजाइनिंग कर सकें। तो गाइस उससे क्या मतलब है, जब हम हर चीज़ को सेपरेट रखेंगे तो ही हमारा डिज़ाइन हम उसे ज़्यादा कि ये इस चीज़ का ये पर्पस है, उस चीज़ का ये पर्पस है और उस चीज़ का ये पर्पस है। अब उसे हम किस पर्पस को कैसे यूज़ करें, पहले हमने डिफाइन कर दिया पर्पस को, अब उसे यूज़ कैसे करना है वो हमारे ऊपर है गाइस। तो इसलिए हमारे थोड़े डिजाइनिंग में क्या है, इंटरफेस बहुत काम आता है गाइस।